दोस्तों, अगर आप एक C S C B L E हैं, कॉमन सर्विस सेंटर संचालक हैं और आप सभी को सी एस सी के माध्यम से IRCTC का एजेंट आईडी पासवर्ड मिला हुआ है और आप सभी ने अपनी एजेंट आईडी के माध्यम से लोगों का टिकट बुक किया था और टिकट ऑटोमेटिक कैंसिल हो जाता है, ऑटो कैंसिलेशन हो जाता है, तो उसका अमाउंट आप कैसे refund पा सकते हैं, किस प्रकार से आप सभी को ओटीपी को वेरीफाई करना है, आज की इस वीडियो में हम आप सभी को स्टेप बाय स्टेप बताने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा ताकि आप हमारी वीडियो सबसे पहले देख पाएँ। तो चलिए शुरू करते हैं। जैसा कि दोस्तों आप सभी देख सकते हैं, मैं अभी अपनी IRCTC agent ID password से जो सीएससी का नया वाला पोर्टल है इसमें मैं लॉगिन हूँ। अब यहाँ पे दोस्तों देखिए, टिकट दो प्रकार से कैंसिल होता है। पहला कैंसिलेशन होता है खुद से। अगर आप, अगर आप खुद से कैंसिलेशन करते हैं तो आपको सारा प्रोसेस पता है कि आप सभी किस प्रकार से अपना अमाउंट refund पा सकते हैं। लेकिन अगर ऑटोमेटिक कैंसिल होता है, जैसे कि आपने जिस भी व्यक्ति का टिकट बुक किया था और उसका टिकट waiting list में था या फिर ट्रेन किसी कारणवश कैंसिल हो जाती है तो उसका टिकट को ऑटो कैंसिलेशन कर दिया जाता है, ठीक है। अब उसके टिकट को ऑटो कैंसिलेशन कर दिया जाता है, लेकिन उसका जो डिटेल्स है आपको आपके इस पैनल में नहीं मिलेगा। इसके लिए दोस्तों आप सभी को अपने गूगल को ओपन कर लेना है और गूगल को ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे सर्च करना है एजेंट इंटरफेस एप्लीकेशन, ठीक है। तो आप वीडियो को रोक कर जो ये चीज़ें हैं आपको एक एक इंग्लिश को लिख लेना है, एजेंट इंटरफेस एप्लीकेशन। इसको लिखने के बाद आप सर्च करेंगे। सर्च करने के बाद आपके सामने फर्स्ट पे ही लिंक आ जाएगा, agent interface home page IRCTC। आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक कर देंगे तो आप सभी के सामने इसका जो डैशबोर्ड है कुछ इस प्रकार से ओपन होकर आ जाएगा, जैसा कि अभी आप देख सकते हैं एजेंट इंटरफेस एप्लीकेशन। अब यहाँ पे सबसे पहले दोस्तों आप सभी को अपनी IRCTC agent ID और पासवर्ड डालना है और कैप्चा कोड डाल के यहाँ पे लॉगिन पे क्लिक करना है। लेकिन अगर आपको आपका IRCTC agent ID password नहीं पता है तो किस प्रकार से पता लगाना है, जो पहले के सीएससी बी जो पहले बहुत पहले आज से करीब सात आठ महीना पहले, जो एक साल पहले जिन्होंने IRCTC के लिए आवेदन किया था तो उन सभी को उनकी एजेंट आईडी पासवर्ड पता है। लेकिन जो हाल फिलहाल में दो तीन महीना पहले किया था, चार पाँच महीना पहले किया था, उन सभी को अपनी एजेंट आईडी पासवर्ड नहीं पता है। तो इसके लिए दोस्तों आप सभी को सबसे पहले अपने डिजिटल सेवा पोर्टल में आ जाना है और यहाँ आने के बाद आपको टाइप कर देना है IRCTC। इतना लिखने के बाद आप नीचे आएंगे तो आपको एक ऑप्शन दिखा देगा IRCTC registration, आपको इस पर चले जाना है। इस पर जाने के बाद सबसे पहले दोस्तों आप सभी को यहाँ पे नीचे आएंगे तो आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा registration process का, आपको इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद नीचे आएंगे, आप यहाँ देख सकते हैं, ठीक है। तो आप जैसे registration process पे क्लिक करेंगे आपको यहाँ पर एक ऑप्शन और दिखाई देगा।
तो यहाँ पे दोस्तों आपको एक ऑप्शन और दिखाई देगा, सर्विस में आएंगे तो आपको ऑप्शन दिखाई देगा न्यू रजिस्ट्रेशन। आपको जैसे ही इस पर क्लिक करना है, इस पर जैसे ही आप क्लिक कर देंगे तो आपको नीचे एक ऑप्शन दिखाई देगा सेकंड नंबर पे, find out your IRCTC agent code. अब आपको यहाँ पे क्लिक here पे क्लिक कर देना है। जैसे क्लिक here पे क्लिक करेंगे आप अपनी मोबाइल नंबर यहाँ डालेंगे, जो आपने IRCTC एजेंट आईडी लेने के लिए दिया था वो नंबर आप यहाँ डालेंगे और सर्च पे क्लिक करेंगे। जैसे आप सर्च पे क्लिक करेंगे आप सभी का IRCTC एजेंट आईडी आपके सामने शो हो जाएगा, आप उसको नोट कर लीजिएगा। इसके बाद आप इस वेबसाइट पे आइएगा, यहाँ पे आपको अपनी IRCTC एजेंट आईडी डालना है, पासवर्ड यहाँ डालेंगे। यहाँ पे जो कैप्चा कोड दिया गया है इस कैप्चा कोड को यहाँ पर हम चलिए फिलअप कर देते हैं। इस प्रकार से इसे आप फिलअप करेंगे, फिर आपको यहाँ पर एक्सेप्ट पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको लॉगिन वाले बटन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप लॉगिन वाले बटन पर क्लिक करेंगे आप, और उसके बाद दोस्तों आप सक्सेसफुली अपने एजेंट आईडी से इस पोर्टल में लॉगिन हो चुके हैं। जैसा कि अभी आप यहाँ पे देख सकते हैं कॉर्नर पे आपको welcome I C S C E G दिख रहा होगा, ठीक है, ये हमारी आईडी है, ठीक है। अब यहाँ पे आने के बाद आप सभी को जो ऑटोमेटिक कैंसिल हुआ है टिकट उसका रिफंड पाने के लिए यहाँ पर देखिए आपको एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है इंक्वायरी का। तो इंक्वायरी वाले ऑप्शन पे आएंगे तो आपको यहाँ पे देखिए O T P for refund का एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है, आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों आप इसके ऊपर क्लिक कर देंगे आपके सामने इस प्रकार से इंटरफेस आएगा O T P for refund, और यहाँ पे आपको जो टिकट ऑटोमेटिक कैंसिल हुआ है तो जो कस्टमर था उस कस्टमर के नंबर पर एक मैसेज गया होगा ऑटो कैंसिलेशन का, ठीक है। तो वहाँ पे उसका पीएनआर नंबर डाल देना है और कैंसिलेशन आईडी यहाँ पे डालना है। उसके बाद जैसे ही आप वेरीफाई ओटीपी पे क्लिक करेंगे तो उसके नंबर पर एक ओटीपी गया होगा, तो ओटीपी आप डाल के यहाँ से वेरीफाई कर सकते हैं। बाय चांस ओटीपी नहीं जाता तो यहाँ पे देखिए रिसेंड ओटीपी का ऑप्शन दिया गया है। पहले पीएनआर नंबर डालेंगे, कैंसिलेशन आईडी डालेंगे, इसके बाद आपको यहाँ पे रिसेंड ओटीपी पे क्लिक करना है, उसके नंबर पर एक ओटीपी जाएगा, ओटीपी डाल के आप वेरीफाई करेंगे। इसका दोस्तों आपका वेरिफिकेशन हो जाने के बाद जो आपका अमाउंट है वह रिफंड कर दिया जाएगा। रिफंड होने का जो टाइमिंग होता है तीन से चार दिन के अंदर आपके सीएससी वॉलेट में अमाउंट को रिफंड कर दिया जाता है। और जो आजकल की जो सीएससी आईडी है, जो सॉरी जो IRCTC एजेंट आईडी जो अभी दो तीन महीना पहले जिन बीएलई भाइयों को मिला है उनका जो पेमेंट है चौबीस घंटे के अंदर रिफंड हो जाता है। लेकिन जो पुरानी बीएलई जो उनके पुराने IRCTC एजेंट आईडी पासवर्ड है तो उन सभी का जो पेमेंट है उनको तीन से चार दिन के अंदर उनके सीएससी वॉलेट में रिफंड कर दिया जाता है, ठीक है। अब बात कर लेते हैं, काफ़ी सारे C S C V L E ऐसे हैं जिनका IRCTC एजेंट आईडी सस्पेंड कर दिया गया है। तो आप सभी अपने IRCTC एजेंट आईडी को कैसे एक्टिवेट करेंगे, इसके लिए दोस्तों यहाँ पे आप आ सकते हैं। यहाँ पे आएंगे अपडेट प्रोफाइल ऑफ सब्जेक्ट, तो यहाँ पे आपको C S C I D based e K Y C दिख रहा है, आप इस पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे आप सभी के सामने यहाँ पे ऑप्शंस आ जाएगा, जहाँ पे आप अपने आधार नंबर और सीएससी आईडी के द्वारा अपने आईडी को सत्यापित करेंगे। उसके बाद आपकी आईडी को पुनः एक्टिवेट कर दिया जाएगा। यहाँ पे हमारी आईडी ऑलरेडी यहाँ पे वेरीफाइड है, यानी सत्यापित है, तो हमें यहाँ पे करने की जरूरत नहीं है। और हाँ दोस्तों एक चीज़ आपको और बता दें, यहाँ से दोस्तों आप सभी अपने पीएनआर का स्टेटस चेक कर सकते हैं। इसके साथ ही जो टिकट कैंसिल हुआ है कैंसिल टिकट पे क्लिक करेंगे तो जो भी टिकट कैंसिल हो उसकी सारी लिस्ट आप सभी के सामने आ जाएगी। तो यहाँ पे आप जो पीएनआर नंबर डालेंगे, ट्रांजैक्शन आईडी डालेंगे, पीएनआर नंबर या ट्रांजैक्शन आईडी जो भी डालना चाहे डाल डाल के आप सबमिट करेंगे तो यहाँ पे उसका सारा ब्यौरा दिखाई देगा, क्यों कैंसिल हुआ, इसके पीछे कारण क्या, सारी जानकारी आपको देखने को मिल जाएगी, ठीक है। तो यहाँ से आप इस प्रकार से दोस्तों आप सभी जो अपना ऑटो कैंसिलेशन टिकट का ओटीपी इस प्रकार से वेरीफाई कर, कर पाएंगे। आशा करता हूँ कि आप लोग अच्छे से समझ गए होंगे। इसके अलावा कोई और जानकारी चाहिए तो आपसे भी हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, ठीक है। और जो दोस्तों मैं बात बात करूँ जो सेकंड ऑप्शन है कैंसिलेशन का, जो वीएलई खुद से करते हैं, तो वीएलई अगर खुद से कैंसिल करेंगे तो टिकट कैंसिल पे वो क्लिक करेंगे तो यहाँ पे उनको रिफंड का ऑप्शन दिखाई देगा, आप खुद से ही रिफंड कर सकते हैं अपना पीएनआर नंबर डाल के या फिर ट्रांजैक्शन आईडी डाल के, ठीक है। तो इस प्रकार से दोस्तों आप सभी अपने टिकट का जो पेमेंट है ले सकते हैं, अपने टिकट को वेरीफाई कर सकते हैं। आशा करता हूं कि आप लोग अच्छे से समझ गए होंगे। अगर आपके मन में कोई क्वेश्चन या डाउट है तो आप सभी हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। चलिए मिलते हैं आपको एक नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, thank you so much.